नमस्कार रचेस बिहार देख रहे हैं आप में नाम अदीप तयार्यन है बिहार में सबसे पहला जो तारा मंडल है वो इसकी राजधानी पत्ना में बनाया गया था साल 1994 में ये देख का दूसरा तारा मंडल भी था इसके पहले सिर्फ एक ही तारा मंडल था वो कुलकाता में था लालू परशाध यादव की देन है कि बिहार में आज तारा मंडल है अब बिहार में दूसरा तारा मंडल बनने जा रहा है और उसी की कहानी आपको मैं सुनाओंगा दरासल दरभंगा जहांपे अभी कुछी दिन पहले एक एरपूट का भी निर्मान करवा दिया गया और फ्लाइट वहां से अब भारत के अलग-अलग शहरों में बैंगलूर दिली में जा रहा है दरभंगा में ही बनने जा रहा है बिहार का दूसरा तारा मंडल और यह तारा मंडल बहुत माइने में विसेश रहेगा तीन सो चातर चातरा यहां पर एक बार में बैट कर भुगोल और इतिहास को समझ पाएंगे हमारे रिपोर्टर मनो जहा ने वहाँ पर एक रिपोर्ट बनाई है वहाँ पर जो कंस्ट्रक्शन इंजिनियर है अरुन कुमार साही उनका नाम है उनसे बात किया है मनो जहाने देखें क्या कुछ कहना है अरुन साही का कब तक ये पूरा हो जाएगा और क्या क्या अभी सेष्टा रहेगी इस प्लैनेटोरियम में सर ये जो दर्भंगा का तारा मंडल बन रहा है अभी इसका स्टाटस क्या है कब तक ये कंप्रीट होगा और कितना काम हुआ है कि दिखिए लगभग 40 परसंट काम हो गया है और उमीद करते हैं कि अने दर वन यर लग जाएगा सर कितने दिनों में ये काम पूरा होना था कितने का ये माई 2021 तक सिड्यूल कंप्लीशन था और कोरोना इस सब के कारण थोड़ा डिले हुआ है तो हम उमीद करते हैं कि लोग के लिए बहुत ही नोटनी लोकल मनमिन से के लिए भी शिखने का प्लेयर्य टॉरियम के बारे में सिखने का जानने का मुका मिलेगा और साथ-साथ इंप्लाइमेंट में भी यह होगा बगी आज-कल देखते हैं कि हरदे मॉल और यह सब तरह का साइन्स टेकनोलोजी और अधर फिंग पर प्रोग्रेस हो रहा है यह भी एक टेकनोलोजिकल डेवलोप्मेंट कफिंग गया और बिहार में तो यह साथ दूसरा जगह है तसर बताया जा कि कितने इसमें लोगों को बैठने की छमता है तीन सो के आसपास यहां पर प्लेनेटोरियम में बैठने की छमता होगी और इटोरियम में और इस तरह की भी चीज़ें इसमें होंगी काफेटेरिया सिस्टम है बने लोग खाएंगे पीएंगे कुछ तो डेवलप होगा और कुछ रोजिगार भी मिल जाएंगे आप कर रहा है कि ग्यान भी ग्यान के साथ साथ मनोरंजन की भी पूरी प्रवस्था है अच्छा ताब बताया जाएंगे यह जो मितलांचल है इसमें छात्रों के लिए क्या उससे फादा होगा यह बनने से चात्र आप ग्रह में कैसे सुर्य के चारों तरफ सोलर सिस्टम है उसके चारों तरफ ग्रहें परिकर्मा करती है तारे कैसे सोलर सिस्टम में आपका सौर मंडल में मूव करते हैं इसी सब के बारे में जानकारी होगा सर नाम अरुन कुमार साही है और मैं यहां प्रोजेक्टरीं चार्ज हूं तो यह अरुन साही है और अगर हम बात के रदर भंगा के विधायक संदे सारगवी की तो उनका साफ कहना है कि बहुत जल्द यानिकि एक साल के अंदर में यह तारा मंडल शुरू हो जाएगा और इसके साथी साथ यहां पर बहुत तरह की और विवस्थाई कराई गई है की जा रही है इसमें कैफेटेरिया रहेगा जहां लोग आकर अपना समय बिता सकेंगे दर्भंगा का ग्रो झाल